Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Anti-inflammatory drugs के बारे में। तो हम ऐसी दवाइयों के बारे में सीखने वाले हैं कि जो हमारे शरीर में होने वाली सूजन को कम करती है। तो ये मेडिकेशंस मेनली तीन टाइप्स के अंदर इंक्लूड हो सकती है। तो एक जो है वो हम नेचुरल कह सकते हैं कि नेचुरल Anti-inflammatory drugs, दूसरे बन सकते हैं Steroidal Anti-inflammatory drugs और तीसरा non steroidal Anti-inflammatory drugs। तो ये तीनों के बारे में हम सीखेंगे डिटेल में। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं Anti-inflammatory drugs के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family और अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। सभी मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर, उनके पीडीएफ एंड पीपीटीज आप PharmaRocks के ऐप ऊपर एक्सेस कर पाओगे और जान पाएंगे आप अलग-अलग डिसीजेज और उनके ट्रीटमेंट के बारे में। तभी डाउनलोड करिए PharmaRocks और एक्सेस करिए ये कोर्स अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे या फिर आप 9016312020 ये नंबर पे व्हाट्सएप करके भी इंक्वायरी कर सकते हैं। तो जिन स्टूडेंट्स के पास Android फ़ोन है वो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझते हैं Anti-inflammatory drugs के बारे में। तो बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपका क्लियर करवाता हूँ कि Anti-inflammatory drugs जो है वो ऐसे मेडिकेशन से कि जो इन्फ्लेमेशन के ट्रीटमेंट में यूज़ किए जाते हैं और साथों साथ इन्फ्लेमेशन के रिलेटेड कोई डिसीज़ है या फिर कोई डिसऑर्डर से तो उसके भी ट्रीटमेंट में ये दवाइयाँ जो है वो यूज़ की जाती है। कि यहाँ पे आप देखो कि ये वाला जो लेग है और ये वाला आप देखो तो दोनों में आप देख पाओगे कि यहाँ पे आपको जो है वो इन्फ्लेमेशन जो है वो देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे आपको इन्फ्लेमेशन देखने को मिल रही है, जबकि ये वाली साइड आप देख रहे हो तो वो है नॉर्मल साइड। तो जब ऐसे इन्फ्लेमेशंस होती है बॉडी के अंदर किसी भी जगह पे, अंदरूनी इन्फ्लेमेशन है या फिर बाहर की ओर इन्फ्लेमेशन है, सभी टाइप के इन्फ्लेमेशन को क्योर करने के लिए, उसको ट्रीट करने के लिए ये दवाइयाँ यूज़ की जाती हैं। तो ये मेडिकेशंस के पास ऐसी एबिलिटी होती है कि जो ऐसे केमिकल्स कि जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं सूजन के लिए तो उनको ब्लॉक करके अपनी जो है वो इफेक्ट देती है, जिससे इन्फ्लेमेशन जो है वो कम होता है। कि समझो कि ये जगह पे जो आपको रेडनेस और जो सूजन देखने को मिल रही है तो ये इसके कारण होती है कि जब ऐसे केमिकल्स रिलीज होते हैं कि जो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन या फिर सूजन होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो ये इन Anti-inflammatory दवाइयाँ क्या करती है, जो केमिकल्स रिलीज होते हैं इन्फ्लेमेशन होने के लिए, जो मेडिएटर्स होते हैं इन्फ्लेमेशन के लिए, उनको ब्लॉक कर देता है या फिर उनकी इफेक्ट को कम्प्लीटली ब्लॉक कर देता है, जिससे आपका जो है वो सूजन धीरे-धीरे कम हो जाता है।
तो अब आपके माइंड में ज़रूर से ये क्वेश्चन होना चाहिए कि ऐसे कौन से ऐसे केमिकल्स है कि जो रिस्पॉन्सिबल है इन्फ्लेमेशन के लिए, तो जिनको मेडिएटर्स भी कहा जाता है, उनको केमिकल्स या फिर मेडिएटर्स कहे जाते हैं इन्फ्लेमेशन के लिए। कि जब भी हमारी बॉडी के अंदर किसी जगह पे कोई इंजरी होती है या फिर इन्फेक्शन होता है, कोई टॉक्सिसिटी होती है, कोई टॉक्सिन्स की इफेक्ट होती है, तो तुरंत उस जगह पे मेडिएटर्स रिलीज होते हैं इन्फ्लेमेशन के लिए। जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन का फॉर्मेशन होता है, कि जैसे हमने सीखा था कि ये जो अराचिडोनिक एसिड होते हैं उसके लिए दो एंजाइम रिस्पॉन्सिबल बनते हैं, कि एक साइक्लोऑक्सीजनेज वन एंजाइम होता है और दूसरा साइक्लोऑक्सीजनेज टू। अब ये एंजाइम के इन्वॉल्वमेंट से आगे जाके ये Prostaglandins बनते हैं कि जो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं इन्फ्लेमेशन के मेडिएटर्स के तौर पे। साथ ही उसके अलग-अलग वर्जन्स भी बनते हैं कि जो पेन और सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये हमारे मेडिकेशन स्पेशली क्या करते हैं कि समझो कि ये कॉक्स एंजाइम है, उसको उसके दोनों वर्जन को या फिर किसी एक वर्जन को जो है वो कंप्लीटली बंद कर देगा कि जिससे आगे जाके ये प्रोस्टाग्लैंडिन ही ना बने। तो उस तरह से ये जो पेन के लिए मेडिएटर्स होते हैं, इन्फ्लेमेशन के जो मेडिएटर्स होते हैं, उनको कम करके अपनी इफेक्ट देता है। तो सिर्फ प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे मेडिएटर्स हैं जैसे कि Bradykinin है, Serotonin है, Histamine है, इंटरल्यूकिन्स के अलग-अलग वर्जन है, फिर प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर की जिसको हम कहते हैं पी ए एफ, ये भी एक रिस्पॉन्सिबल बनता है इन्फ्लेमेशन के लिए। गामा इंटरफेरॉन है, फिर टी एन एफ जिसको हम कहते हैं ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर, कि जब किसी को कैंसर वगैरह होते तो उस वक्त ये फैक्टर जो है वो वहाँ पे सूजन करवाने में एक इन्वॉल्व होता है। फिर ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर जो होते हैं और लिम्फोटॉक्सिन। तो ये सभी मेडिएटर्स जब किसी भी जगह पे रिलीज़ होते हैं या फिर इनमें से कोई भी एक मेडिएटर रिलीज़ होता है तो भी वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है। तो स्पेशली इन्फ्लेमेशन क्या है? तो इन्फ्लेमेशन एक ऐसी कंडीशन है कि हमारे बॉडी का जो पार्ट है वो सबसे पहले तो रेड हो जाता है। कि देखो यहाँ पे कि जो हमारे गम्स होते हैं, मसूड़े होते हैं, वहाँ पे समझो कि ये जगह पे इन्फेक्शन हुआ है, कि कोई डेंटल इन्फेक्शन हुआ है, तो डेंटल इन्फेक्शन के अंदर सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो मसूड़े होते हैं वो कई बार रेड हो जाते हैं, वहाँ पे सोरनेस देखने को मिलती है और वहाँ पे जो पोर्शन है वहाँ पे सूजन, स्वॉलन हो जाता है, मतलब कि उस वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है। तो जब भी बॉडी के किसी भी पार्ट में कोई इन्फेक्शन होता है या फिर कोई इंजरी होती है तो वो पोर्शन लाल हो जाता है थोड़ा, वहाँ पे सोरनेस देखने को मिलती है और वहाँ पे सूजन मिलती है। तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं इन्फ्लेमेशन या फिर सूजन।
तो सूजन कब तब होती है कि जब हमारी बॉडी को किसी भी तरह से कोई इंजरी होती है, को कोई एक्सीडेंटली कोई इंजरी हमें होती है किसी भी जगह पे, तो तुरंत वहाँ पे ये सूजन देखने को मिलते हैं। या फिर आपकी बॉडी के अंदर कोई इन्फेक्शन हुआ है, किसी भी टाइप का इन्फेक्शन के, चाहे वो बैक्टीरिया के कारण हुआ है, कोई वायरस के कारण हुआ है, फूक के कारण हुआ है, किसी भी टाइप का फंगल इन्फेक्शन हो, तो सभी के अंदर ये इन्फ्लेमेशन कई बार देखने को मिलता है। या फिर वो एरिया जो है वो हमारी बॉडी का डैमेज हुआ है, या फिर कोई ऐसे टॉक्सिन्स वहाँ पे रिलीज़ हुए, तो ये सभी के कारण जो इन्फ्लेमेशन के मेडिएटर्स वहाँ पे रिलीज़ होते हैं और वो मेडिएटर्स जो है वो करवाते हैं सूजन। तो body start to heal itself and start healing and cell will release chemicals which produce inflammation. अब हमें पता है कि जब भी हमें कोई इंजरी होती है, कोई इन्फेक्शन होता है, हमारी बॉडी के कोई अंदर कोई टॉक्सिन्स आते हैं, या फिर वो पोर्शन डैमेज होता है कि जब हमारी बॉडी की जो हीलिंग सिस्टम होती है, तो ये हीलिंग सिस्टम हमारी बॉडी को रिपेयर करना जो है वो स्टार्ट कर देती है। तो उसके दौरान ये केमिकल्स जो है वो रिलीज़ होते हैं कि जो हमने अभी देखे कि जितने भी मेडिएटर्स रिलीज़ होते हैं वो वहाँ पे जो है वो सूजन जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। तो सूजन जो है वो एक साइन बनता है कि जब आपकी बॉडी रिएक्ट करती है किसी भी इन्फेक्शन के सामने, किसी भी इंजरी के सामने, टॉक्सिन्स या फिर डैमेज के सामने, और वो अपनी हीलिंग प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर देती है। तो इन्फ्लेमेशन कितने स्टेप्स में होता है, तो सबसे पहले आप देखो इन्फ्लेमेशन के जो साइन, तो पहला बनता है रेडनेस, कि रेडनेस को जो है वो रूबर भी कहा जाता है कि सबसे पहले वो एरिया रेड हो जाता है कि जिसको रेडनेस कहा जाता है, और दूसरा वर्ड उसके लिए है रूबर। फिर स्वेलिंग के जिसको ट्यूमर भी कहा जाता है, तो स्वेलिंग होना। फिर तीसरा हम देखें तो वो है पेन होना कि जिसको डॉलर कहा जाता है कि पेन। और चौथा हम देखें तो वहाँ पे फिर हीट जैसा होना, कैलर जिसको कहा जाता है। तो ये चार साइन है इन्फ्लेमेशन के, और ये चारों कॉम्बिनेशन कर होके वो पर्टिकुलर एरिया के जो फंक्शन है उसको लॉस करवा देते हैं कि लॉस ऑफ फंक्शन। कि समझो कि कोई जगह पे आपको इंजरी हो तो वहाँ पे रेडनेस हो गई, फिर सूजन हो गई, पेन भी हो रहा है, और हीट मतलब कि जलन होना, ऐसी कंडीशन की जब इन्फ्लेमेशन सूजन होती है तो ऑब्वियसली आपको वहाँ पे जलन होगी। तो इस तरह से पूरे इन्फ्लेमेशन के प्रोसेस बनती है, और ये जब सिम्टम्स इकट्ठा होते हैं एक साथ तो जो फंक्शन है वो एरिया का वो अच्छे से नहीं कर पाते आप, या फिर लॉस ऑफ फंक्शन। तो सिंपली एक आप एग्जांपल लीजिए कि समझो कि आपको हुआ है फ्रैक्चर, तो फ्रैक्चर जब होता है तब ये कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिस जगह पे बोन फ्रैक्चर हुआ है या फिर जॉइंट के आसपास कोई फ्रैक्चर हुआ है, तो तुरंत वहाँ पे रेडनेस जो है वो देखने को मिलती है कई बार, या फिर वहाँ पे इंजरी भी हुई है तो रेडनेस हो जाएगी। फिर जहाँ पे ब्रोक हुआ है या फिर फ्रैक्चर हुआ है वहाँ पे स्वेलिंग देखने को मिलेगी, पेन, और फिर आपको वहाँ पे जलन जो है वो स्टार्ट हो जाती है। और ये सब कॉम्बिनेशन होता है तो वो पार्ट जो है वो हमारा अच्छे से काम नहीं कर पाता, कि जिसको कहते हैं हम लॉस ऑफ फंक्शन। तो अब जानना जरूरी है कि इन्फ्लेमेशन कितने टाइप्स के होते हैं। तो मेन दो टाइप के इन्फ्लेमेशन होते हैं हमारी बॉडी के अंदर। एक होता है एक्यूट इन्फ्लेमेशन। एक्यूट मतलब कि वो टेम्पररी रहेगा, जित वो डिसीज़ के रिलेटेड ही रहेगा, जबकि क्रोनिक इन्फ्लेमेशंस जो है वो बार बार होते हैं आपके बॉडी के अंदर। जैसे कि आपको कोई कार्डियोवास्कुलर डिसीज़ है तो सीवीएस रिलेटेड जब आपको कोई प्रॉब्लम होते हैं कार्डियोवास्कुलर सिस्टम्स रिलेटेड, उनके रिलेटेड कोई डिसीज एंड डिसऑर्डर से, तो बार बार आपकी बॉडी के अंदर सूजन होती है। कोई न्यूरोलॉजिकल डिसीज़ है तो भी उस वक्त सूजन देखने को मिलती है। कोई ऑटो इम्यून डिसीज़ वगैरह है, जैसे कि और रूमेटॉइड आर्थराइटिस की कंडीशन है, आर्थराइटिस है, ऑस्टियो आर्थराइटिस की, जिसके अंदर हम जानते हैं कि अलग अलग जॉइंट रिलेटेड इन्फ्लेमेशन होता है, पेन होता है। फिर कैंसर के अंदर भी क्रोनिक इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है, ल्यूपस के अंदर, फाइब्रे फाइब्रोमाइग्लिया के अंदर एंड क्रोनिक फटीग सिंड्रोम के अंदर भी आपको ये क्रोनिक इन्फ्लेमेशन जो है वो देखने को मिलता है। बट एक्यूट इन्फ्लेमेशन की जो टेम्पररी होता है, कुछ समय के लिए होता है, ऑटोमेटिकली बॉडी की हीलिंग सिस्टम वो इन्फ्लेमेशन को जो है वो फिर से नॉर्मल भी कर देता है। तो जैसे कि कोई आपको एलर्जी हो गई है किसी रिएक्शंस के कारण, कि कोई इंसेक्ट बाइट हुआ है तो इंसेक्ट बाइट की एलर्जी के कारण टेम्पररी वहाँ पे सूजन हो जाती है। समझो कि आपको किसी भी इंसेक्ट ने बाइट किया है, जैसे कि मधुमक्खी ने आपको बाइट किया है, फिर समझो कि किसी भी और मच्छर ने काट लिया है, तो भी आप देखो टेम्परली वो एरिया पे जो है वो सूजन इन्फ्लेमेशन जैसे देखने को मिलती है, बट वो ऑटोमेटिकली बिना किसी मेडिकेशंस के लिए भी कई बार वो कंडीशन थोड़े समय के बाद रिवर्स हो जाती है। तो वो एक्यूट इन्फ्लेमेशंस होते हैं कि जो एलर्जिक रिएक्शंस के कारण हम कह सकते हैं, कोई केमिकल्स के कारण टेम्पररी इन्फ्लेमेशंस होना, इन्फेक्शंस के कारण, ट्रॉमा या फिर इंजरी के कारण होना, और बर्निंग्स के कारण होना, कि वो एरिया समझो कि जल वहाँ पे बर्निंग हुआ है आग के कारण, या फिर कट हो चुका है, वाउंड्स हो चुके हैं, और फ्रॉस्ट बाइट जैसे कोई इंसेक्ट के बाइट के कारण हुआ है, तो ये सभी जो है वो एक्यूट इन्फ्लेमेशन है। तो अब समझते हैं कि ये इस टाइप के समझो कि इन्फ्लेमेशंस होते हैं और वो इन्फ्लेमेशन ऐसा चलता है कि लंबे समय तक चलता है और आप जो है वो अच्छे से फंक्शंस नहीं कर पाते, तो उस वक्त ये मेडिकेशंस लेने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि Anti-inflammatory drugs को हम मेनली दो कैटेगरी में सबसे पॉपुलर जो हम कह सकते हैं दो कैटेगरी के, एक थे non steroidal anti inflammatory drugs और दूसरे है स्टेरॉइडल Anti-inflammatory drugs. तो non steroidal anti inflammatory drugs को हम NSAIDS भी कहते हैं और जो स्टेरॉइडल Anti-inflammatory drugs है उनको Corticosteroids भी कहा जाता है कि Corticosteroids में से कुछ मेडिकेशंस ऐसे हैं कि जो इन्फ्लेमेशन को कम करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि आपको पता होगा कि ये डेक्सोना जो है कि जिसके अंदर डेक्सामेथाजोन है, फिर बीटामिथाजोन है, तो ये पॉपुलर ऐसे स्टेरॉइड्स है कि जो सूजन वगैरह को, इन्फ्लेमेशन वगैरह को कम करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि डाइक्लोफेनेक है और साथ ही साथ ये पैरासीटामॉल का कॉम्बिनेशन की जो है डायनापार, तो वो एक एंटी इन्फ्लेमेटरी ही मेडिकेशन है, पर वो non steroidal anti inflammatory drugs के कैटेगरी में आएगा। फिर ये जो सेराटियोपेप्टिडेज है उसको हम नेचुरल कह सकेंगे because वो नेचुरली जो है वो डिराइव किया जाता है अलग अलग एंजाइम्स में से। तो सीखते हैं डिटेल में सभी के बारे में। तो अब NSAIDS के अंदर आप समझो तो जो साइक्लोऑक्सीजनेज इनहिबिटर है कि आगे जो मैंने आपको समझा था कि जो कॉक्स का जो पूरा पाथवे होता है कि साइक्लोऑक्सीजनेज जो एंजाइम है उसको समझो कि हम इनहिबिट कर देते तो आगे जाके जो Prostaglandins है वो नहीं बनता। तो एस्पिरिन जो है वो ये वो ये काम करते कि एस्पिरिन आप जब यूज़ करते हैं तो भी ये सेम आपको इफेक्ट देती है एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशंस के तौर पे, और ये नॉन स्टेरॉइडल कहा जाता है, मतलब कि ये स्टेरॉइड नहीं है, स्टेरॉइड सिवा सिवाय के दूसरे मेडिकेशंस। तो एस्पिरिन है, आइबुप्रोफेन देख सकते हैं आप कि ये जो आइबुप्रोफेन के जो 400 मिलीग्राम के टैबलेट्स आते हैं वो भी एंटी इन्फ्लेमेटरी है। फिर फ्लोरबीप्रोफेन कि यहाँ पे उसके आई ड्रॉप्स आते हैं कि ये जो आई ड्रॉप्स जो है वो यूज़ किया जाता है कि समझो कि आइज़ रिलेटेड इस तरह के कोई इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, तो फ्लोरबीप्रोफेन के आई ड्रॉप्स यूज़ किए जाते हैं as a anti inflammatory drug. Naproxen के जो टैबलेट इस के टैबलेट्स आते हैं, मेफेनेमिक एसिड है, पायरोक्सिकैम है, केटोरोलैक है, इंडोमिथाजिन है एंड फ्यूनाइल फिनाइल ब्यूटाजोन। तो ये सभी एग्जाम्पल ऐसे हैं कि जो नॉन सिलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर्स कहे जाते हैं और ये non steroidal anti inflammatory drugs के कैटेगरी में पड़ते हैं। फिर हम देखें दूसरे की जो Preferential COX-2 Inhibitors है, तो कॉक्स टू इनहिबिटर्स में आते हैं निमेसुलाइड आता है, मेलोक्सिकैम आता है, इटोडोलैक आता है, डाइक्लोफेनेक आता है और एसिक्लोफेनेक। की ये जो काफ़ी पॉपुलर ऐसे Anti-inflammatory drugs की जो एज अ पेन किलर भी हम यूज़ करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एसिक्लोफेनेक के जो सस्टेन रिलीज टैबलेट है, फिर निमेसुलाइड के यहाँ पे आप टैबलेट देख सकते हैं, मेलोक्सिकैम की टैबलेट से, फिर और डाइक्लो वगैरह तो आपको पता ही है कि डाइक्लोफेनेक सोडियम काफ़ी पॉपुलर ड्रग है, उसके इंजेक्शंस भी आते हैं एज वेल एज उसके टैबलेट जेल वगैरह भी हम यूज़ करते हैं कि जो इन्फ्लेमेशन को कम करने में हेल्प करते हैं। जब भी आपको किसी की जगह पे सूजन होती है तो समझो कि डाइक्लोफेनेक की जेल भी लगाते हैं तो भी उस वक्त फ़ायदा होता है, because ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन है। फिर दूसरे एग्जांपल देखें तो सिलेक्टिव कॉक्स टू के अंदर सेलेकॉक्सिब आता है कि जिसके 400 मिलीग्राम के कैप्सूल्स आते हैं। फिर इटोरिकॉक्सिब होते हैं जिसके 90 मिलीग्राम के टैबलेट्स जो है वो मार्केट में अवेलेबल है। फिर पैरेकॉक्सिब, ऐसे ये तीन कॉक्स टू इनहिबिटर कहे जाते हैं। फिर ऐसे मेडिकेशंस की जो एनाल्जेसिक है बट Anti-inflammatory इफेक्ट भी रखते हैं, बट वो काफ़ी पुअर इफेक्ट होती है। जैसे कि दो एग्जांपल है उसके अंदर, एक है पैरासीटामोल का और दूसरा है मेटामिजोल का। तो पैरासीटामोल जो है वो खासकर हम फीवर में यूज़ करते हैं, बट उसके पास भी माइल्ड Anti-inflammatory इफेक्ट जो है वो होती है। इसके कारण आप देखो जो सूजन के कम करने वाली दवाइयों के अंदर कई बार पैरासीटामोल भी कॉम्बिनेशन में होता है, कि जैसे कि पैरासीटामोल और डाइक्लोफेनेक के कॉम्बिनेशन वाला जो डायनापार है तो वो एक एंटी इन्फ्लेमेटरी भी काम करता है और पेन किलर का भी काम करता है। फिर नेफोपाम करके, तो ये सब हो गए नॉन स्टेरॉइडल। अब समझो कि स्टेरॉइडल के ये मेडिकेशंस को हम कह सकते हैं कि स्टेरॉइड्स है। तो स्टेरॉइड्स क्लास के मेडिकेशंस की जो Anti-inflammatory ड्रग है तो सबसे ऊपर पॉपुलर एक है प्रेडनिसोलोन है कि जिसके 5 मिलीग्राम के जो है वो कैप्सूल सॉरी टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं मार्केट के अंदर। फिर प्रेडनिसोन के भी टैबलेट्स आते हैं, बीटामिथासोन के टैबलेट्स भी आते हैं, इंजेक्शंस भी यूज़ किए जाते हैं और उसके इंजेक्शन सबसे ज़्यादा पॉपुलर है कि आप देखो बैटनेसोल करके जो ये इंजेक्शन है कि जो ये जीएसके का प्रोडक्ट है, गैस ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन का, तो काफ़ी पॉपुलर Anti-inflammatory drugs है स्टेरॉइड क्लास की कि जो सूजन को कम करने के लिए यूज़ की जाती है। उसके साथों साथ ये डेक्सोना का जो इंजेक्शन डेक्सामिथासोन कि जिसके टैबलेट्स भी आते हैं एज वेल एज उसके ये इंजेक्शन भी मार्केट के अंदर काफ़ी पॉपुलर है। हाइड्रोकॉर्टिसोन है, मिथाइल प्रेडनिसोलोन है और डेफ्लाजाकॉर्ट। तो ये हो गए पॉपुलर Anti-inflammatory drugs की जो स्टेरॉइड्स है। तो अब उसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि जो शॉर्ट एक्टिंग के थोड़े समय के लिए जो इफेक्ट देने वाले हैं वो है हाइड्रोकॉर्टिसोन और कॉर्टिसोन। फिर इंटरमीडिएट हम देखें तो शॉर्ट्स एक्टिंग से थोड़ी ज़्यादा समय तक इफेक्ट देने वाले जैसे कि प्रेडनिसोलोन है एंड प्रेडनिसोन और मिथाइल प्रेडनिसोलोन। फिर ट्राई एमसी नोलोन जो है वो भी इंटरमीडिएट कहा जाता है। बट लॉन्ग एक्टिंग के अंदर हम देखें कि जिनकी असर लंबे समय तक रहती है तो वो है बीटामिथासोन है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स आते हैं, डेक्सामिथासोन है, पैरामिथासोन है, तो ये सब लॉन्ग एक्टिंग है। और चौथा क्लास उसके अंदर बनता है टॉपिकली एक्टिंग। तो उसको टॉपिकली लिया जो है वो उनके क्रीम्स वगैरह होते हैं या फिर एरोजोल की भी उनके अवेलेबल होते हैं कि जो इन्हेलर के तौर पे यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि बैक्लोमिथाजोन है तो उसके टॉपिकल क्रीम्स वगैरह अवेलेबल होते हैं कि जब आपको सूजन होती है, कोई इन्फेक्शन हुआ है, इन्फ्लेमेशन हुआ है या फिर कोई इंजरी हुई है, तो उस वक्त ये जो क्रीम्स लगाए जाते हैं, बुडेसोनाइड आता है, फिर फ्लूसिनोलोन एसीटोनाइड के जो है वो टॉपिकली एक्टिंग मेडिकेशंस आते हैं और फ्लुओकॉर्टोलोन जो है ये सब टॉपिकली एक्टिंग कॉर्टिकोस्टेरॉइड से कि जो स्टेरॉइडल Anti-inflammatory drugs कहे जाते हैं। तो ये सभी मार्केट के अंदर काफ़ी पॉपुलर है। उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म की लॉन्ग एक्टिंग के अंदर ही हम देखें तो बीटामिथासोन और डेक्सामिथासोन काफ़ी पॉपुलर है। उसी तरह से ये जो प्रेडनिसोलोन है कि प्रेडनिसोलोन, प्रेडनिसोन और मिथाइल प्रेडनिसोलोन भी सबसे ज़्यादा जो है वो यूज़ किए जाते हैं। उसी के साथों साथ आप देखो तो फ्लुओसिनोलोन और बेक्लोमिथासोन के भी आपको फॉर्मुलेशंस जो है वो देखने को मिलते हैं। फिर फ्लुओकॉर्टोलोन के भी बहुत सारे फॉर्मुलेशंस जो है वो मिल जाते हैं कि जो इन्फ्लेमेशन को ठीक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो इनके सभी टाइप के खासकर डोजेस फॉर्म आपको मिल जाते हैं कि ये इंजेक्शंस फॉर्म में भी कुछ अवेलेबल होते हैं, उनके टैबलेट्स वगैरह भी आती है और कुछ के जेल्स या फिर क्रीम वगैरह भी मार्केट के अंदर अवेलेबल है as a different doses form. उसके बाद एक और पॉपुलर मेडिकेशन है कि जो नेचुरल हम कह सकते हैं, नेचुरल Anti-inflammatory, तो वो है सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट्स कि जो 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होते हैं। तो सेराटियोपेप्टिडेस जो है वो अब वाइडली यूज़ होने वाला एक मेडिकेशन से कि जो इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर्स और इन्फ्लेमेशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। और उसकी आप स्ट्रेंथ देखो तो सिर्फ 10 मिलीग्राम के अंदर यूज़ होता है ये, तो 10 मिलीग्राम में भी ये काफ़ी इफेक्टिव रहता है। और इसके कॉम्बिनेशन भी आप कई बार देखोगे कि सेराटियोपेप्टिडेस के जो कॉम्बिनेशन पैरासीटामोल के साथ, एसिक्लोफेनेक के साथ या फिर डाइक्लोफेनेक के साथ आपको देखने को मिलेंगे। तो सेराटियोपेप्टिडेज एक्चुअली क्या है, तो वो एक प्रोटीन है, प्रोटीन एंजाइम है जिसको हम कह सकते हैं कि प्रोटीन एंजाइम है, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है। और सेराटियोपेप्टिडेज या फिर सेरापेप्टिज भी जिसको कहा जाता है कि जो आइसोलेट किया जाता है नॉन पैथोजेनिक एंटेरोबैक्टीरिया सेराटिया ए फिफ्टीन में से फाउंड इन सिल्क वॉर्म, कि जो सिल्क वॉर्म्स होते हैं उनके अंदर ये बैक्टीरिया जो है वो देखे जाते हैं। तो ये बैक्टीरिया में से ये जो एंजाइम जो है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है कि जिसका नाम है सेराटियोपेप्टिडेज, और ये एंजाइम के पास ऐसी इफेक्ट है कि जो इन्फ्लेमेशन को कम कर सकता है और इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने में ये हेल्प करता है। तो ये भी एक पॉपुलर एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन है सेराटियोपेप्टिडेज। फिर Turmeric का भी हम एग्जांपल ले सकते हैं यहाँ पे कि Turmeric भी क्या करती है, हेल्प करती है प्रिवेंट करने में और रिड्यूस करने में हमारे इन्फ्लेमेशन को। तो Turmeric की जिसको हम हल्दी कहते हैं तो उसके अंदर एक इंग्रेडिएंट रहता है ये कुरकुमिन। तो कुरकुमिन जो है, कुरकुमिन के पास जो इफेक्ट है वो है एक नेचुरल एंटी इन्फ्लेमेटरी कंपाउंड कहा जाता है कि जो हमारे Turmeric के अंदर होता है, कि जो हल्दी के अंदर। तो आप देखो जब किसी को अंदरूनी सूजन होती है या फिर सूजन वगैरह होती है तो वहाँ पे ये हल्दी भी लगाई जाती है कि सॉल्ट और हल्दी का मिक्सचर करके वो गर्म करके वहाँ पे लगाया जाता है, या फिर आप हल्दी वाला दूध पीते हैं तो भी आपकी बॉडी की जो अंदरूनी जो सूजन होती है वो कम होती है। तो Turmeric इस तरह से काम करता है कि जैसे कि आपको पेन होता है तो वो रिड्यूस करेगा, और स्टीफनेस है मतलब कि जो जॉइंट्स अकड़ जाते हैं या फिर किसी भी जगह पे ऐसी अकड़न देखने को मिलती है तो वो कम करेगा, सूजन कम करेगा ये Turmeric. और उसके ग्रेट बेनिफिट्स हम देख सकते हैं इन्फ्लेमेशन को बॉडी के अंदर कम करने के लिए। फिर एक और पॉपुलर कॉम्बिनेशन है वो है UNIVESTIN, कि जो मैक्वेस्टिन के टैबलेट्स के अंदर हम देख सकते हैं कि जिसके अंदर ये एक फूड बेस्ड नेचुरल कंपोजिशन हम कह सकते हैं, because उसके अंदर दो ऐसे हर्ब्स यूज़ किए गए हैं कि एक है अकेसिया कटेचू कि जिसको हम खैर कहते हैं हिंदी के अंदर, और दूसरा है चाइनीज़ स्कलकैप। तो चाइनीज़ स्कलकैप और ये अकेसिया दोनों में से जो उसके एक्सट्रैक्ट लिए गए कि जैसे फ्लेवंस लिए गए हैं अकेसिया में से और फ्लेवेनॉइड्स लिए गए हैं चाइनीज़ स्कलकैप में से, और उनसे जो कॉम्बिनेशन करके जो बना हुआ जो एक patented natural food based composition है कि जिसको UNIVESTIN कहा जाता है। तो ये UNIVESTIN को यूज़ करके बहुत सारे अब पॉपुलर फॉर्मुलेशंस जो है वो बन रहे हैं कि जो इन्फ्लेमेशन के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, और स्पेशली जो जॉइंट रिलेटेड इन्फ्लेमेशन होती है, स्पेशली जॉइंट के हेल्थ के लिए, because जो आर्थराइटिस होती है, ऑस्टियो आर्थराइटिस वगैरह के अंदर जॉइंट के अंदर पेन भी होता है और वहाँ पे सूजन भी होती है। तो उस वक्त ये मेडिकेशंस के पास ऐसी एबिलिटी है कि वो रिड्यूस करता है आपका इन्फ्लेमेशन कि जो रिस्पॉन्सिबल है पेन वगैरह के लिए और डिस्कम्फर्टनेस के लिए, तो उसको कम करेगा। और इन्फ्लेमेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो भी एंजाइम्स होते हैं, मेडिएटर्स होते हैं, उनको ब्लॉक करता है और इनहिबिट करता है। और इस तरह से ये UNIVESTIN काम करता है कि जिसके एक पॉपुलर फॉर्मुलेशन है वो है मैक्वेस्टिन के टैबलेट्स।
तो अब समझते हैं कि Anti-inflammatory drugs को हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे सभी कंडीशंस कि चाहे वो एक्यूट है या फिर क्रॉनिक है, कि जब जहाँ पे लंबे समय तक सूजन चलती है और जिसके कारण आपके डेली वर्क जो है वो अफेक्ट हो रहे हैं, तो उस वक्त ये मेडिकेशंस जो है वो यूज़ किए जाते हैं कि जैसे कि अलग अलग ऐसे इन्फेक्शंस हुए हैं बॉडी के अंदर और उसमें एक सूजन देखने को मिल रही है कि जब आप रिपोर्ट करवाते हैं तो उस वक्त आपको पता चलता है कि इन्फ्लेमेशन या फिर आपकी बॉडी के ऊपर डायरेक्टली ऐसे सूजन देखने को मिल रही है कि पेन हो रहा है किसी शोल्डर पे, जॉइंट पे पेन हो रहा है, स्टिफनेस देखने को मिल रही है कहीं पे, अकड़न हो चुकी है कहीं पे भी, तो उस वक्त ये यूज़ कर सकते हैं। या फिर कैंसर के दौरान होने वाले इन्फ्लेमेशन, आर्थराइटिस में होने वाले इन्फ्लेमेशन, कोई ऑटो इम्यून डिसीजेस के अंदर, न्यूरोलॉजिकल डिसीज, कार्डियोवास्कुलर, जितने भी ऐसे कंडीशन की जहाँ पे आपको इन्फ्लेमेशन होते हैं तो सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशंस यूज़ की जाती है। तो आप जानते हैं उसके डोज के बारे में, तो यूजुअली जो है वो लोअर डोज से ट्रीटमेंट जो है वो स्टार्ट की जाती है। जैसे कि आप देखो सेराटियोपेप्टिडेज है तो उसका जो डोज है वो 10 मिलीग्राम है, तो यूजुअली जो पेशेंट्स है वो 10 मिलीग्राम के टैबलेट से ही स्टार्ट करते हैं। यूजुअली ये वन से डे लेते हैं कि दिन में एक ही बार लेते हैं, और एक बार लेने से समझे कि ठीक ना हो तो ही आप दिन में दो बार जो है वो ले सकते हैं, और दो बार भी तभी लेना है प्रॉपर डिवाइडेड डोज के अंदर कि समझो कि 20 मिलीग्राम का समझो कि टोटल डोज दिन में लेना है तो 10 मिलीग्राम जो है वो आप मॉर्निंग में लेते हैं और दूसरा 10 मिलीग्राम रात में लेते हैं, और दोनों डोज के बीच में एटलीस्ट 24 आवर्स का, सॉरी 12 आवर्स का गैप रहे, उस तरह से आपको दो मेडिकेशंस लेनी है कि एक समझो कि सुबह 10 बजे लेते हैं तो दूसरा मेडिकेशंस रात को जो है वो 10 बजे लेना चाहिए कि जिससे दो डोज के बीच में एटलीस्ट 12 आवर्स का जो है वो गैप रहे। और समझो कि आप सिंगल डोज ही लेते हैं तो सिर्फ लोअर डोज में किसी भी एक समय पे लेना चाहिए और प्रॉपर जो है वो आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके ये एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशंस लेनी चाहिए। Because आप सभी एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशंस के ऊपर आप खास कर देखोगे तो रेड लाइन उनके रैपर्स के ऊपर देखने को मिलती है। यहाँ पे भी आप देखो कि चाहे सेराटियोपेप्टिडेज है, बेट बीटामिथाजोन है, डेक्सोना है, कि यहाँ पे भी आर एक्स और ये रेड लाइन यहाँ पे है, और यहाँ पे डाइक्लोफेनेक या फिर पैरासीटामोल के कॉम्बिनेशन डायनापार में भी आपको रेड लाइन जो है वो देखने को मिलती है। तो प्रॉपर गाइडेंस के साथ ही यूज़ करनी, because ये आर एक्स ओनली है कि आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग टू ही प्रॉपर लेनी होती है।
तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें कि समझो कि आप non steroidal anti inflammatory drugs लेते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं आपके बॉडी के ऊपर। तो उसके कारण इनडाइजेशन हो सकता है, स्टमक के अंदर अल्सर हो सकता है, हेडेक हो सकता है मतलब कि सर दर्द होना, ड्रॉसीनेस जैसा फील होना, डिजीनेस, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं, फीलिंग सिक या फिर डायरिया, कि आप बीमार हो ऐसा आपको फील होना। तो जब NSAIDS जो है वो लंबे समय तक यूज़ करते हैं आप और हायर डोज में यूज़ करते हैं तो ये सब साइड इफ़ेक्ट सबसे ज़्यादा डेवलप होते हैं, स्पेशली ये स्टमक अल्सर्स, कि जब ये उसके जो टैबलेट्स आप लेते हो हायर डोज के अंदर और रेगुलरली लेते हैं तो इस तरह से आपके स्टमक के अंदर ये अल्सर जो है वो फॉर्म हो सकते हैं। तो ये खास ध्यान रखें कि प्रॉपर डायग्नोसिस के साथ और प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न के अंडर में ही ये मेडिकेशंस को आप यूज़ करें। फिर समझते हैं जो स्टेरॉइडल Anti-inflammatory drugs है, Anti-inflammatory drugs, उनके साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो उनके साइड इफ़ेक्ट आपको थोड़े ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो एक है एक्ने, कि जो ये ये जो एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशंस तो है सूजन कम करती है, पर ये स्टेरॉइड्स है और स्टेरॉइड्स को लंबे समय लेने से कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे कि एक्ने हो सकता है, इंसोम्निया होना मतलब कि आपको रात को लेट नाइट तक जो है वो नींद नहीं आती, फिर वर्टिगो का प्रॉब्लम मतलब कि चक्कर आ सकते हैं आपको, कई बार वेट गेन होता है, स्किन जो है वो इम्पेयर होती है, उसका हीलिंग इम्पेयर हो जाता है। कई बार लंबे समय तक ये स्टेरॉइडल Anti-inflammatory drugs लेने से पेशेंट डिप्रेशन में जा सकते हैं, हाइपरटेंशन हो सकता है आपको, आपकी एपेटाइट इंक्रीज हो सकती है, भूख बढ़ेगी आपकी, फिर इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है ये स्टेरॉइड्स के कारण, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हो जाते हैं, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर होते हैं कि अगर आप फीमेल हैं, एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ होना स्टार्ट होगा, ग्लूकोमा हो सकता है, बोन मसल या फिर जॉइंट पेन हो गया कि अगर आप उसको हाई डोज में लंबे समय तक यूज़ करते हैं, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर हो सकते हैं और स्किन डिसऑर्डर्स होते हैं। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं Anti-inflammatory drugs, वो जो स्टेरॉइडल जो हमने सीखी। अब जो नेचुरल है उसके तो कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं कि जैसे नोजिया, वॉमिटिंग होना, स्टमक अपसेट या फिर एसिडिटी जैसा होना जाना, वो कॉमन या फिर नॉर्मल साइड इफेक्ट कह सकते हैं जो नेचुरल है, जैसे कि सेराटियोपेप्टिडेज आप यूज़ करते हैं, Turmeric यूज़ करते हैं या फिर UNIVESTIN यूज़ करते हैं, तो उसके कुछ ऐसे आपको मेजर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। अब कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या है कि अगर आप NSAID यूज़ करते हैं या फिर स्टेरॉइडल यूज़ करते हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी के अंदर, तो उनके कॉन्ट्रा इंडिकेशन सबसे पहले ये रहेगा कि आपको अच्छे से पहले पेशेंट काउंसलिंग करवाना है और पेशेंट काउंसलिंग के दौरान आपको बताना है कि अगर आपको कोई एलर्जी है कि जितने भी हमने यहाँ पे अलग अलग मेडिकेशंस डिस्कस किए उसमें से किसी भी इंग्रेडिएंट की या फिर किसी भी मेडिकेशंस की आपको एलर्जी है और वो मेडिकेशन सब्जी की आपको प्रिस्क्राइब की जाती है, तो तुरंत आप पेशेंट काउंसलिंग के दौरान आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को ज़रूर से बताएं कि जिससे उनको पता चले कि आपको वो इंग्रेडिएंट की एलर्जी है, वो मेडिकेशंस की एलर्जी है। फिर आप ऐसे पेशेंट है कि आपका किडनी या फिर लीवर जो है वो फेल हो चुका है या फिर उनके फंक्शंस जो है वो अच्छे से काम नहीं करते, तो भी आपको जो है वो बताना है। फिर प्रेगनेंसी के दौरान प्रॉपर प्रिकॉशंस या फिर कॉशन के साथ लेनी है। फिर सेम जो किडनी डिसीज़ के आप पेशेंट है तो भी प्रॉपर आपको कॉशन के साथ ही ये मेडिकेशन मतलब कि प्रॉपर प्रिकॉशंस रखने पड़ेंगे या फिर अंडर मेडिकल सुपरविजन ही यूज़ की जाती है। अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी या फिर एलर्जी है तो भी यूज़ ना करें। लीवर फेलियर के पेशेंट है या फिर आपको कोई गैस्ट्रिक अल्सर रिलेटेड प्रॉब्लम है ऑलरेडी या फिर आपका जो स्टमक है वहाँ पे कोई अल्सर है तो उन लोगों को भी ये प्रॉपर कॉशन के साथ जो है वो यूज़ किए जाते हैं। तो ये था हमारा special video lecture about the anti inflammatory drug. तो यहाँ पे हमने सीखा अलग अलग मेडिसिन के बारे में कि जो सूजन के इलाज में यूज़ होती है। तो ऐसे ही जो अलग अलग डिसीजेज और उनके ट्रीटमेंट के बारे में सीखे PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर कि जो मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर उनके पीडीएफ, पीपीटीज अफोर्डेबल प्राइस में आप एक्सेस कर पाओगे PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड के ऑप्शन मिल जाएंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे दी है। या फिर आपको क्वेरी हो तो ये नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप आपकी क्वेरी जो है वो सॉल्व कर सकते हैं regarding the courses. So thank you for watching. Access करिए study material, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.